नमस्कार, peptech टाइम मध्य प्रदेश समाचार में आपका स्वागत है। मैं हूं शिवेंद्र शुक्ला। जिला अस्पताल की 134 नर्सों के हड़ताल पर चले जाने के बाद जिला अस्पताल की व्यवस्थाएं चरमरा गई थीं। हालांकि इस मामले में अब कलेक्टर शीलेंद्र सिंह द्वारा प्राइवेट हॉस्पिटल से नर्सों को बुलाकर जिला अस्पताल में सेवा कार्य के लिए भेजा गया है, जिससे कि व्यवस्थाएं कुछ हद तक सुधारी जा सकें। गौरतलब है कि 30 जून से नर्सेज अपनी मांगों को लेकर हड़ताल पर हैं, जिसकी वजह से अस्पताल की व्यवस्थाएं चरमरा गई थीं। अपनी 12 सूत्री मांगों के साथ 30 जून से अनिश्चितकालीन हड़ताल कर रही जिले की 134 स्टाफ नर्सों की गैर मौजूदगी के कारण जिला अस्पताल में मरीजों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि अस्पताल में कोई अप्रिय स्थिति निर्मित न हो, इसलिए कलेक्टर शीलेंद्र सिंह के निर्देश पर जिला मुख्यालय के निजी अस्पतालों और नर्सिंग कॉलेज की छात्राओं को ड्यूटी पर तैनात किया गया है। अब यहां संविदा की 20 नर्सों सहित कोविड-19 कार्यकाल के लिए अनुबंध पर नियुक्त की गई नर्सों ने जिम्मेदारी संभाल ली है। इसी तरह मिशन अस्पताल, नर्मदा अस्पताल सहित अन्य निजी अस्पतालों से भी नर्सों को अस्थायी तौर पर जिला अस्पताल में तैनात किया गया है। इधर जिला अस्पताल परिसर में ही धरने पर बैठी नर्सों ने कहा है कि जब तक उनकी मांगें पूरी नहीं होती वे अपनी हड़ताल खत्म नहीं करेंगी।
हमारा जो ग्रेड 2 का वेतनमान है वो हमको प्रदान किया जाए। हमारा मेल नर्सेज जो बंधु हैं उनको ट्रेनिंग दी जाती है मगर उनको पोस्टिंग नहीं दी जाती है, तो हम चाहते हैं कि उनको भी ये मौका दिया जाए, उनको भी पोस्टिंग दी जाए। साथ में सबसे मुख्य मांग हम लोगों की है, जो कोरोना के दौरान हमारी बहनें शहीद हुई हैं उनके परिवार वालों को कोई भी इसका लाभ नहीं मिला है। तो हमारी जो भी स्टाफ नर्सेज शहीद हुई हैं उनको हम चाहते हैं कि उनके परिवार वालों को अनुकंपा नियुक्ति दी जाए। साथ ही में उनको 15 अगस्त में कोरोना वॉरियर्स के नाम से सम्मानित किया जाए।
peptech टाइम मध्य प्रदेश समाचार में इस बुलेटिन में बस इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार जारी रहेगा। आप बने रहिए peptech टाइम के साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल और लगातार रहिए खबरों से अपडेट। नमस्कार।